नमस्कार मैं हूँ श्रद्धा आप देख रहे हैं न्यूस 24 मध्य प्रदेश चछतीजगर चछतीजगर में भूपेश सरकार की योजनाओं से प्रदेश के किसान युवा और महिलाओं को लाब मिल रहा है खास कर किसान न्याओं यूजना गौधन न्याओं यूजना से किसान खुशाल हो रहे हैं वही महिला संगटन को दी गई कई सौगातों से प्रदेश की महिलाएं अब आत्म निर्भर बन रही हैं वही सरकार कानून व्यवस्था को लेकर भी हर मोर्चे पर सफल रही है आज इसी मुद्धे पर बात करने के लिए हमारे साथ जोड रहे हैं चोटीज कुर की ग्रह मंत्री तामर्थवज साहू जो सरकार की जनकल्यान कारिक्रमों के बारे में जानकारी देंगे बहुत-बहुत स्वागत है सर आपका और भधबर सुक्रिया आपने अपना समय दिया और बात बहुत-बहुत धन्यवाद आपको जे और आप बात सरकार की योजनाओं की उन योजनाओं की जिससे जनता तक लाब पहुँचा है और जनता प्रगती की और अग्रसर हुई है प्रदेश प्रगती की और अग्रसर हुआ है जे बहुत सारी योजनाओं सरकार ने शुरू की है जिससे प्रदेश की उन्नती हो उन्हीं योजनाओं के बारे में जानना चाहूंगे आप उन्हीं योजनाओं के बारे में थुड़ा हम को बताएं ताकि जनता को पता हो कि सरकार ने उनके लिए क्या कुछ किया है देखिए वर्तमान जब चुनाओं हुआ और माननी मुख्यमंतरी के रूप में भूपेज बगहल जी ने जिम्मेदारी समहाली उस दिन से लेके अब तक सरकार का माननी मुख्यमंतरी जी का पूरा फोकस रहा है गाओं गाओं के किसान और गाओं के मजदूर अन्यान्य छेतरों में भी उन्होंने फोकस किया चाहे वो उद्द्योग हो या अन्यान ने छेतरों पर मूल रूप से तिसानों को फोकस किया गया और सबसे पहला काम जो हमारे घोसना पत्र में दिया गया था चुनाओं के समय हमारे राष्टी नेता अधर नी राहुल गांधी जी जब आये थे तब उन्होंने कहा था च्छतिस गड़ की जनता को आस्वस्त किया था कि आप हमारी सरकार बनाईए सरकार बनेगी तो दस दिन के अंदर हम करजा माफ करेंगे और जैसे ही सरकार बनी मुख्यमंत्री जी और हम लोगों ने सपत लिया सपत लेते ही दो घंटे के अंदर हम लोगों ने प्रस्ताव किया और किसानों के करजा माफी का स्विक्रिती दी और उसका आदेश किया विकास का सिलसिला शुरू वहां से हुआ, पूरे किसानों का करजा माफ किया गया, फिर धान खरीदी की बात आई, 25 रुपिया में धान खरीदेंगे ये बात आई थी, केंदर सरकार ने उसमें रोक लगाया कि आप बोनस दोगे तो हम आपका धान चावल नहीं लेंगे, तो माननी मुख्यमंद्री जी ने उसका भी रास्ता निकाला, 1875 जो समर्थन मुल्य धान हम उसमें खरीदें, और 600-700 राजिव गांधी किसान न्याय योजना एक योजना लांच की गई, उसके तहक मिलाकर 25 रुपिया प्रतिक विंटल के हिसाब से किसान के खाते में हम लोग हत्या नहीं करना पड़ा, नए सिरे से कर्ज लेकर किसानी उन्होंने किया, लाभर जित किया, 25 रुपिया प्रतिक विंटल की रासी मिलने से किसान की माली हालत सुधरी, बच्चों की अच्छी पढ़ाई, उनकी सिक्षा, उनका इलाज, घर के कपड़े, घर के अन्याने व विवस्था, किसानी की अन्याने विवस्था सब करने में हमारा किसान सक्षम हुआ, और तो आप देखेंगे, कोरोना काल में, पूरे भारत वर्स में महंगाई की बात आई, कर्मचारियों के वेतन में 20-30% कटवती की गई, लेकिन हमारा 36 गड़ एक मात्र ऐसा राज्य है, जहां किसी अधिकारी कर्मचारी के वेतन में हम लोगों ने कटवती नहीं कई, माननी मुख्यमंत्री जी ने इस पस्क निर्देश दिया, और देखेंगे आप, किसान के पास जो पैसा गया, महंगाई का असर नहीं होने का मूल, जो बात है वो मैं बताने जा रहा हूँ, कि किसान के पास जो पैसा आता है, किसान उसको रखता नहीं है, वो पैसा मार्केट में आता है, जैसे मकान बनाया, तो छड लिया, इटा लिया, गिटी लिया, रेती लिया, सिमेंट को लिया, मजदूर को दिया, तो पूरा पैसा मार्केट में आया, तो ब्यापारी भी ठीक मार्केट भी ठीक रहा मांगाई भी नहीं होई हमारे यहां तो यह हमारे यहां जो योजनाई बनती गई उसका है अब उसके बाद अभी नया योजना फिर से माननी मुख्यमंत्री जी ने लांच किया है जैसे फसल चक्र परिवर्तन एक बात है जैसे धान बो रहे है धान जो बो रहा है किसान धान बोना बंद करके अगर वो व्रिक्षार उपन करता है तो तीन साल दस दस हजार हम देंगे उस किसान को अगर वो दूसरा कोदो कुटकी अरहर कोई दूसरा फसल बोता है तो उसको भी हम 9000 की दर से हम रासी हर वर्स देंगे तो नया नया फसल चकर परिवर्तन का भी इसकीम निकाला गया और इसी प्रकार की जितनी भी योजना लांज की गई वो लगातार हम किसानों के लिए मजदूरों के लिए, बेरोजगारों के लिए महिलाओं के लिए, युवाओं के लिए, सब के लिए योजना लांज की गई सबसे एक उपलब्धी कहेंगे सरकार की अर्थविवस्था आर्थिक तोर पर देखें तो उसमें भी मजबूती आई है, अर्थविवस्था को मजबूती मिल रही है मुझे याद है जब कोरोना की पहली लहर आई थी और उससे जब जैसी उबरे थे तो मुख्यमंत्री ने ये कहा था कि हमें इतना नुकसान नहीं हुआ, हम आर्थिक तोर पर मजबूत है ये एक बहुत बड़ी उपलब्धी कही जाएगी वो दोर जब पूरा देश ही नहीं, हम कहेंगे कि हर जगा कोरोना की वज़ह से आर्थिक तोर पर हर कोई कमजोर हुआ था लेकिन उस सब में भी इतना पूरे प्रदेश को सहेज के रखा कि किसी को इस तरह की दिक्कत नहीं आई आप देखेंगे कोरोना पिरेट की जिसकी बात आपने कही है माननी मुख्यमंत्री जी के पास वित्त विभाग भी है और वित्त मंत्री के नाते रोजाना समिक्षव करते रहे हैं कि और जब कि केंदर सरकार से हमको जो रासी 15-20 अजार करोड जो मिलने चाहिए थी जी से अण्यान अंधों का है उबु के माननी मुख्यमंत्री जीने बी कास को भी नहीं रोका इसको भूग मरने दिया राशन एक महा का दो महा का तीन-तीन महा का फ्री में रासन पहुंचाया गया चोटे चोटे बच्चे जो आंगन बाड़ी कोरोना के कारण बंद तो रासन उनके घर तक पहुंचाया गया किसी को भूख मरने नहीं दे गया आप देखेंगे प्रवासी मजदूर की बात ले लें जो अन्य प्रदेशों में काम करने गए मजदूर जो चतिस गड़ के थे वो वापस आ रहे थे या चतिस गड़ की सीमा को पार करके दूसरे प्रदेश जा रहे थे एक दिन मुख्यमंदरी जी ने दौरा किया टो देखा देख जो पैदा ला रहे थे प्रवासी मजदूर उनके पैर में चाले पड़ गए थे खाने को नहीं था पीने को पानी नहीं था पैर में चप्पल नहीं था तत्काल आकर के पूरे प्रदेस में समस्त जीले के कलेक्टरों को, S.P. को उन्होंने निर्देश दिया कि हमारी सीमा में जो मजदूर आता है, चाहे वो 36 गड़ का है या दूसरे प्रदेस का तत्काल उनके लिए गाड़ी की वियुस्था किया जाए उनके लिए चपल जूते की वियुस्था किया जाए, दवाई की वियुस्था किया जाए, उनके लिए खाने की वियुस्था किया जाए, कपड़े की वियुस्था किया जाए और हमारे प्रदेश के हैं तो जहां के हैं वहां गाड़ी से छोड़ा जाए दूसरे प्रदेश के हैं तो जहां हैं उस प्रदेश तक छोड़ा जाए ये सारी वियोस्था हैं इलाज की वियोस्था पूरी की आयकसरोत बनाया और पूरी मजभूती से वित्ति स्थिति को बना की गई आप देखेंगे only medicine हमारे अंगन-बाडी कारिकरता सहहीका- मितानिन, उनको थोड़ा सा सर्दी खासी बुखार आया गाह में किसी को तो टेस्ट करने के बाद कॉरोना निकले तब दवाई दो ऐसा नहीं, कॉरोना को काबू में पाने का एक बड़ा कारगार कदम माननी मुख्यमंद्री जी का कि किसी को सर्दी खासी भी आई तो कोरोना का दवाई पहले से दे दो ताकि वो कोरोना में डाइवर्ट ही न हो पाए तो उसमें कोरोना को हम लोगों ने माद दिया और बहुत जल्दी इसको काबू में किया तो माननी मुख्यमंद्री जी की संवेदन सीलता दूर दरसिता का ये परिनाम है कि हम लोगों ने च्छतिस गड़ में अच्छी विवस्ता बनाने में कामियावी हासिल की है खासता और पर किसानों की बात करूँ मैं तो किसानों के लिए काम किया है राजीब गांदी किसान ने आई उजना तो है ही गौधन ने आई उजना है इसके लावा गोबर खरीदी हलाकि गोबर खरीदी जिसका विपक्ष ने जिसको लेकर काफी कुछ कहा भी और जिसका विरोध भी किया लेकिन अगर केंदर की मैं बात करूं तो केंदर को ये बड़ी पसंद आई थी ये गोबर खरीदी की यूजना ये ये वाकई में अपने आप में अनोखी और इससे भी लोगों को लाब हो रहा है देखिए जिस समय माने मुख्यमंत्री जी ने इस योजना को लांच किया गोबर खरीदी का तो लोग हसी उड़ाते थे कि ये भी कोई सरकार है, ये भी कोई योजना है कि गोबर खरीदने में लगे लेकिन उस समय भी मैंने कहा था, आज भी मैं जगा जगा बोलता हूं इस चीज को लोगों को मात्र गोबर खरीदी की बात नहीं ध्यान देनी चाहिए हमारा जो गवठान बन रहा है, वो हमारा लगू उद्योग केंदर के रूप में विक्सित हो रहा है गाहों के जितने वे रोजगार नौजवान हैं, महिलाएं हैं, सब को वहां रोजगार मिलेगा देखिए, दस पंदरा महिला समू गाउठान में मसरूम उत्पाधन करेगा, एक सेड उनको देंगे दस पंदरा महिला समू सिलाई का काम करेगा, एक सेड वनायक उनको देंगे 10-15 का एक समू सबजी उत्पादन करेगा 10-15 का एक समू गोबर खरीदेगा 10-15 का एक समू बर्मी खाद बनाएगा 10-15 का एक समू सुपरकामपोस्ट खाद बनाएगा 10 महिला का समू एक मचली उत्पादन करेगा 10-15 का एक समू डेरी उत्पादन का काम करेगा 10-15 का समू बकरी उत्पादन का काम करेगा अब आप सोचिए वो जो गवठान बन रहा है वो हमारा लगूत द्योक केंद्र के रूप में काफी पहले मैंने एक पुस्तक पढ़ा था पूरा योजना उसमें गाओं के लोग सहर क्यों जाते है क्योंकि सहर में पक्की सड़क है सिमेंट सड़क है बिजली है पानी है इलाज की विवास्ता है सिक्षा की विवास्ता है साचालाई की विवास्ता है मानी मुख्यमंद्री जी का बड़ा इसपस सोच है कि वो सारी सुवीधाइं अगर हम गाउं में दे दें तो लोगों को सहर आना ना पड़े इसलिए आप देखेंगे देखिए अंग्रेजी मीडियम का स्कूल बड़ा चार्मिंग उसमें 50,000-75,000 फीस अब गरीब घर का आदमी अंग्रेजी मीडियम में पढ़ा नहीं सकता उसके भी बच्चे के सोच है कि मैं अंग्रेजी मीडियम में पढ़ूं तो स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी मीडियम स्कूल की सुभारम कर दिया गया अब पूरे प्रदेश में इसको चालू कर दिया गया और गरीब घर के बच्चे भी कोई फीस नहीं अब स्वामी आत्मनंद स्कूल में अंग्रेजी मीडियम का इसकूल में भरती पाय करेंगे और बढ़िया अंग्रेजी की सिक्षा प्राप्त करेंगे अभी आप देखेंगे एक और हिंदी मीडियम को भी इसी प्रकार से मानी मुख्यमंद रिजी ने लांज किया चालू कर रहे हैं पहले राउन में अभी हर बलाक मुख्याले पे हम कर रहे हैं फिर उसके बाद इसको और बढ़ाया जाएगा अब आप देखेंगे स्वास्त के दरिश्टी कोन में हमारे जितने भी प्राप्मिक स्वास्त केंदर हे सामधाइक स्वास्त केंदर हे इसको I.C.U. बेड से लेकर के वेंटिलेटर से लेकर सारा चीज उसमें हम लोग हार्ट क्लीनिक एक योजना उन्होंने बनाई और एक महिलाओं के लिए अलग से योजना बनाई तो वो जो इंबुलेंस हमारा चलता है उसमें महिला डाक्टर महिला कंपाउंडर सभी महिला अधिकारी कर्मचारी रहते हैं महिलाओं का वहां टेस्ट से लेके इलाज पूरा उसमें होता है अलग से वही उनके गाㅑं में जाके उनके वाड और मुहल्ले में हार बजारagn śinseो बजार में से हमारे ग्रामीन लोगों को मिल रहा है एक बहुत बड़ी उपलब्दी मैं कहूंगी कि बेरोजगारी की कमी हाला कि आपने बताया भी कि एक लगू द्योग सा शुरू हो गया कैसे खाद बनेगी वर्मी कंपोस्ट खाद बनेगी उसमें लोगों के जरुरत होती है तो एक त अश्ट्रिया औसत बेरोजगारी की दर की बात करूं तो साथ दशमलव छे है 36 गड़ में वो घटके तो बेरोजगारी की दर कुल तीन प्रतिशत आठ है यानि कि लोगों को रोजगार मिला है जिसके जरूरत है और जैसा कि आपने भी बताया कि मुख्यमंत्री नहीं चाह आप देखेंगे कि एक तरफ रोजगार उपलब्दी भी करा रहे हैं एक तरफ नौकरी भी देने काम चल रहा है दोनों एक साथ चल रहा है गोबर की जो बात अभी मैं कर रहा था आपको अभी तो एक और बड़ी चीज ला रहे हैं एक नया करांतिकारी कदम गोबर से जिली उत्पादन भी होगा और गोबर से हमारा खाद भी बनेगा उधर भी जा रहे हैं जो रास्टी बेरोजगारी दर अवसत है उसकी बात जो आपने कही उसका सबसे बड़ा कारण है जैसे अभी पुलिस भी भाग में हमने प्रमोशन भी करते जा रहे हैं और भरती भी क रमिथे उनको समभीली करन किया गया अलग-अलग विभागों में अलग-अलग नवकरियां दी जा रही है और रोजगार अलग उपलब्द कराय जा रहे हैं तो इन सब चीजों के कारण हमारा जो बेरोजगारी दर है बेरोजगार दर वो राश्टी अवसत से बहुत कम हमा आप एक चीज़ देखेंगे हमारा जो गवठान इसकिम है केंद्र के और अलग-अलग राज्यों के लोग यहां आ रहे हैं देखने के लिए अलग-अलग राज्य का विधायक मंतरीगान उनके आई-एस हमारा केंद्री लोगसभा की समीतियां वो सब आ रही देखने के लि अपने यहां दे सकें जी एक और अपलब्धी कही जाएगी जियस्टी के अगर हम बात करें तो बीस प्रतिशत की वृद्धी हुई है जियस्टी संक्लन में यह बड़ी बात है और आर्थिक तोर पर प्रतिश को बहुत मजबूत करती है वो इसलिए है कि हमारे यहां नीमों में सरली करन माननी मुख्यमंद्री जी करते जा रहे हैं और द्योगों को भी जादा से जादा छूट प्रदान करते जा रहे हैं जमीन के दर में हो चाहे बिजली के दर में हो चाहे एकल खिड़की प्रनाली हो चाहे लोन में हो हर चीज में और उनको रिलेक्सेशन जितना जादा दिया जा सके इसलिए में MOU जब हो रहा है तो उद्योग पती आकर अपना काम भी चालू कर रहे हैं तो इसलिए GST की प्राप्ती भी बहुत हो रही है और केंदर से जो हमको लेना है उसमें भी अभी तक हमको और जादा चाहिए वह भी प्राप्त नहीं हो रहा है लेकिन हमारे यहां से जादा से जादा GST वसूली हो रही है वनो पच के जो पारश्रमिक से लोगों के खातों में बैंक अकाउंट्स में सीधे पैसे डाले जा रहे हैं तो इससे एक तो लोगों को आर्थिक तौर पर मजबूती मिल रही होगी दूसरा एक यह भी कि भाई हमारी सरकार हमारे लिए बहुत क सुछ कर रही है इसमें तो मैं यह कहना चाहूंगा कि यह एक बड़ा करांतिकारी परिवर्तन है जो आजादी के बाद से अब तक नहीं हो पाया उसको बान्नी मुख्यमंद्री भूपेज बगहेल जी ने किया और उन्हेंने सुरवात की जमीन के पट्टा देने से जो व्यक्ति जंगल में रह रहा है जितनी जमीन वो कबज़ा करके रखा है उसका पट्टा उसको दिया गया सामुहिग भी पट्टा दिया गया और उसमें जो वनोपा जो पैदा कर रहा है फसल उसका समर्थन मुल्यताय किया गया पहले तो एक दो फसल का समर्थन मुल्यता अब तो बहुत सारे फसलों का समर्थन मुल्यताय कर दिया गया और वहां पर जादा से जादा वो लगाएंगे जैसा भी मैंने कहा कि जिसको पट्टा दिया गया अगर वो फलदार विरिक्ष लगाता है विरिक्षा रोपन करता है तो हम तीन साल दस-दस अजार देंगे पट्टा भी दिया गया, फसल लगाने के लिए पैसा भी दिया जा रहा है, सीधे उनके खाते मारा है, अब जो चीज फसल जो उत्पादन उन्हें ने किया, उसकी मार्केटिंग की भी विवास्ता कर रहे हैं, एमेजान से हमारा महिला स्वासायता समू के लोग जो उत्पादन कर रहे हैं, उसका कांटेक्ट हो रहा है, यहां मार्केट दे रहे हैं, सी मार्ट की स्थापना का एक नया कांसेट माने मुख्यमंद्री जीन ने कह दिया, सी मार्ट माने चट्तिस गड़ मार्ट, चट्तिस ग दिले, जैसे रासायनिक खाद को हटा करके, सबजी उत्पादन, फल का उत्पादन, गेहों का उत्पादन, धान चामल को उत्पादन, मने बर्मी खाद से जो करेंगे, उसको अलग से एक मार्केट दिया जाएगा, तो लगुवन उपच की जो बात आपने कही, सारे लगु पर अंचल में, सरवाधिक जो इसकूल बन थे लगभख साव डेड़ सो इसकूल, वो चालू किये गये, अस्पताल अंदर तक पहुंचाया गया, रासन दुकान अंदर तक पहुंचाया गया, तो इस प्रकार से करांतिकारी परिवर्तन, जंगल के छेतर में भी, चाहे वो विष्षा रोपन के माध्यम से, फलदार विच्ष के माध्यम से, जंगल में जो उत्पादन होने वाला वनोपज है, उसके माध्यम से तेंदू पत्या कर देखेंगे, आप चारहजार रुपिया कर दिया गया, सारे चीज में करांतिकारी परिवर्तन आया है और उसका इस सकारात्मक कहा जाएगा प्रदेश के लिए कि महिलाएं आत्मनिर्भर हो रही है इतना confidence महिलाव में आ रहा है वो आप खुद कुछ कर रही है यह एक बड़ी अच्छी बात आपने कही और मैं मुझे भी गर्वला को होता है खुसी होती है कि हमारे प्रदेश में 36 गड़ खेतियार मजदूर इस प्रकार से जो बातें हुआ करती थी माननी मुख्यमंतरी भूपेज बगेल जी ने बड़ा दूर दरसिता का परिचाए दिया दूरगामी सोच उनका महिला स्वासाहता समूह को जिस धंग से मजबूती प्रदान की गई वो अपने आप में पूरे देश के लिए उदाहरन है और जैसा कि मैंने कहा कि अभी महिला स्वासाहता समूह के लोग कर रहे हैं और इससे उनमें बड़ा एक कान्फिडेंस आया है और बड़े गर्व से वो बोलते हैं कई बार हम लोग वीडियो कान्फिंसिंग में मुख्यमंदरी जी के साथ रहते हैं जी और महिला स्वासाहता समूह से बात करने का जब उसर मिलता है तो उनको जब पूछते हैं कि गोबर से कितना फाइदा हुआ तो हमारी बहने कहते हैं कोई सब्सक्रिक उप्चास जार पाइदा हुआ कोई कहते हैं मेरे घ में मंगल सुतुटर बनाया तो कोई कहते हैं बच्चों को में अंगर्यजी मीडियम की स्कूल में भेजा तो पर खुसी महसूस होता है कुछ लोन भी था अभी मुख्यमंत्री जी ने तीजा के आउसर पर महिला स्वासाहता समू के उस रीन को भी माफ कर दिया ताकि हमारे बहने ससक्त हों मजबूत हों आगे बढ़ें रीन के भार से दबे हुए ना रहों उनमें आत्मा निरभरता है ज कर रहे हैं मैं मुख्यमंद्री जी को भी बहुत बहुत बढ़ाई और सुपकाम न देता हूं उनके इस दूर गामी और व्यापक सोच के लिए जी मुख्यमंद्री पुपेश पगेल ने जब सत्ता संभाली थी तो 36 गड़ के कहते हैं चार चिनहारी नर्वा गर्वा घुर कारी और इसके बारे में जड़ा बताएं देखिए ये चुनाओं के पहले जब माननी मुख्यमंद्री जी प्रदेशाद्यक्ष थे तो जब वो बात कहते थे नर्वा गर्वा घुरुवा बारी तो उस समय लोग हसी उड़ाते थे अब आप देखिए उनके एक-एक सोच को मैं थोड़ा सा संचीप तुमें बता देता हूं जी नर्वा मने नाला नाला आज छोटा होता जा रहा है अतिकरमन होके नाला में पानी रूकनी रहा है नाला को बंधान कर रहे हैं स्टाब डेम कर रहे हैं इनिकट बना रहे हैं ताकि उसमें पानी भरा रहे हैं अब पानी भरा रहने से कितने फाइदे दोनों किनारे जो खेत हैं वो पंप लगा के सिचाई करेंगे जी नाला में पानी भरे रहने से वाटर लेबल मेंटेन होगा आस पास के गाउं का जो वाटर लेबल डाउन हो गया है, पंप में पानी नहीं है, हैंड पंप में, वो उनको पानी मिल जाएगा, निस्तारी की सुईधा अलग मिलेगी, मवेशी जो घूमते रहते हैं, उनको सुईधा अलग मिलेगी, नाला के किनारे जो बाड़ी हैं, वो सबजी उत्पादन अलग करेंगे, एक नाला से इतनी सारी सुईधाय मिल गई, अब देखिए गरवा, गरवा मने जानवर मवेशी हमारे, ये सीधा गवठान में आ जाईए, पहले क्या होता था, जानवर को खुला छोड़ देते थे, लोग जानवर गाय रखना बंद कर दिये थे, अब गोबर खरीदी, जिस दि से हुई गवठान जिस दिन से बनाया गया, उस दिन से लोग अब जानवर रखना गाय की सेवा करना सुरू कर दिये, सडक में जानवर रहता था, रोज पचासों जानवर एक्सिडेंट से मरता था, अब वो जानवर गवठान में आने लगा है, पूरी तर पर धीरे धीरे गवठान में आने लगा है, तो हम गववन्स की रख्षा अलग कर रहे हैं, एक्सिडेंट से मरना अलग बचा रहे हैं, गोबर खरीदी से आएक्स रोत अलग बढ़ रहा है, बिजली उतपादन अलग करेंगे, कंपोस्ट खास से हमारा, जैविक खास से हमारा, केमिकल वाल चावाल गेहूं, सबजी दूद से अलग बचेंगे, स्वास्त के दिरिश्टी कोन से अलग फायदा होगा, जानवर हमारी बेस कीमती है, तो गरवा एक जानवर से गरवा रखने से, जानवर रखने से कितना सारा फायदा हुआ, नरवा गरवा, घुरवा, घुरवा हमारा देसी हमारा 36 गड़ का था घर का जो साप सफाई करते थे वो कचड़ा को गड़े में डालते थे बारो महिना वो उसको हम लोग घुरुवा बोलते हैं गाउं की भासा है 36 गड़ की वो खाद सड़ता था उसको हम धान जब बुआई करते थे तो उसको ले जाके एक प्रकार से समझ ये बर्मी खाद हो गया वो जिए उसको हम डालते थे खेत में उससे धान सब्जी उत्पादन करते थे अब उसको बर्मी खाद का अलग-अलग बना करके कंपोस्ट खाद बनाया जा रहा है उसी से तो नर्वा गरवा घुर्वा अब बारी बारी मतलब बारी अभी क्य होता था बाड़ी बड़े फार्म हाउस जहां सब्जी उत्पादन होता था उस सब्जी में जहां उत्पादन होता था केमिकल का फर्टलाइजर का ज्यादा इस्तेमाल होता था सुबह बहुत तेज केमिकल सब्जी में डालते हैं साम को सब्जी तोडते हैं दूसरे दिन और उससे हमारा स्वास्त खराब हो रहा है लेकिन माननी मुख्यमंद्री जी का concept कि हमारा जो अब बाड़ी बन रहा है गाउं में हर घर में बाड़ी बने ताकि अपने घर के लायक सबजी आप खुद बर्मिक हाथ से उत्पादन कर लो ताकि आपका स्वास्त ठीक रहे ये ए अब सब्जी उससे उत्पादन हो रहा है तो वह मार्केट में आकर ज्यादा रेट में भीक रहा है स्वास्त के द्रिश्टी कौन से भी बहुत अच्छा है तो यह जो चार नर्वा गर्वा घुर्वा बारी ये मूल हमारे मुख्यमंत्री जी का उद्देश और उसका ये concept और उसको आज हम लोग पूरा करने जा रहे हैं जे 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 तो ये बहुत अच्छी योजना है प्रदेश के लिए जिससे प्रदेश वाकई में तरक्की की ओर बढ़ रहा है आर्थिक तोर पर मजबूत हो रहा है हम चाहेंगे कि सरकार ऐसे ही काम करते रहे प्रदेश की जं बताया कि सरकार प्रदेश के लिए क्या कुछ कर रही है और प्रदेश कितनी उन्नाती कर रहा है फिलाल इस खास पर उशक्रश में इतना ही बाकी खबरों के लगातार बने रहे हैं नियूस 24 मद्ध प्रदेश 34 कर के साथ आगे जरूर देखिए आपकी बात अबलाश मिश् जरूर गुछ Advent रहां कितना ही झावचर देखिए झाया कि सम्यवेश शवर कह साहई अबलाश मिश्वेश बात देखिए बाकी टूर लगलाश मिश्वेशनी झाया कि साथ Rightsूं कितना ही